नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से YouTube channel infotech farming leader में। किसान साथियों, आज दिनांक हो चुकी है 21 December 2023, दिन हो चुका है किसान साथियों गुरुवार का समय हुआ है अभी हाल फिलहाल पौने तीन बजे हैं। वीडियो आपको देखने को मिलेगा तीन बजे के बाद में। बहुत लेट वीडियो बना रहा हूँ, दो बजे का बोला था मैंने वीडियो अपलोड करने का, लेकिन एक घंटा लगभग लगभग वीडियो लेट आएगा, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ मेरे सभी किसान साथियों से। आ, किसान साथियों आ, बात कर लेते हैं इस वीडियो में सबसे बड़ी मंडी है इंदौर की चैत्राम मंडी, उस मंडी की हम जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो में आपको। आलू, प्याज, लहसुन तीनों जिनसों की कितनी आमदनी रही इंदौर की चैत्राम मंडी में और क्या रेट निकल कर आया शुरुआती नीलामी का, लास्ट भाव का और अब तो ये मान के चले फाइनल भाव का, तीनों भाव इसमें आपको ऐड कर रहा हूँ मैं। आवक की बात कर लेते हैं, लहसुन की आमदनी है पाँच हज़ार कट्टे, आलू की आमदनी है आठ से दस हज़ार कट्टे और प्याज की आमदनी किसान साथियों पचास से पचपन हज़ार कट्टे। ठीक है, बहुत सारे यूट्यूबर बता रहे थे कि आवक चालीस पैंतालीस से पचास है, जबकि पचास से पचपन के लगभग लगभग आवक है आज। पचपन हज़ार कट्टे की तो फिक्स आवक है, इसमें कोई दो मत की बात नहीं है। भाव की बात कर लेते हैं। भाव में किसान साथियों ना ज़्यादा तेज़ी है ना बद्दी है प्याज में। प्याज आज भी दो सौ प्रति कुंटल से लगा के हाईएस्ट रेट तेईस सौ रुपये प्रति कुंटल तक का है। आलू की बात कर लेते हैं, आलू में हल्की फुल्की मद्दी देखने को मिली है किसान साथियों आज। कल के मुकाबले आज प्याज थोड़ा सॉरी कल के मुकाबले आज आलू में थोड़ा सा एक दो रुपये का अंतर हमें देखने को मिला है, क्योंकि आवक बढ़ी हुई है आलू की। दस एक हज़ार कट्टे की आज आलू की आवक है। भाव की अगर बात करें तो चार रुपये से लगा के आठ रुपये में हल्की क्वालिटी का और आठ रुपये से लगा के दस रुपये में उच्चतम क्वालिटी का जो चिप्स वास आलू होता है, कल साढ़े ग्यारह बारह तक भी बिका था, वो आलू आज नहीं बिका है। आज हाईएस्ट रेट रहा एक हज़ार पचास रुपये का आलू का, ठीक है, चिप्स पास आलू का। अब आती है बात हमारी लहसुन की, तो लहसुन की अगर बात करें किसान साथियों तो लहसुन में भी हल्का फुल्का आज हमें मद्दीवाड़ा देखने को मिला है। मिनिमम एक हज़ार रुपये डाउन हुई लहसुन आज। जहाँ बीस हज़ार रुपये अच्छी क्वालिटी की लहसुन बिक रही थी, वो अच्छी क्वालिटी का जो उन्नीस हज़ार रुपये बिक रही है। जहाँ एक्सपोर्ट क्वालिटी की जो लहसुन जो इक्कीस बिक रही थी वो बीस बिकी है। एक एक आध लाट बिका है किसान साथियों दो सौ ग्यारह रुपये प्रति किलो के हिसाब से एक लोड बिका है पूरी मंडी में मिला के देखा जाए तो। बाकी बीस हज़ार के अंदर अंदर लहसुन है और नीचे में तेरह हज़ार रुपये, तेरह हज़ार से लगा के बीस हज़ार रुपये का आंकड़ा लहसुन ने इस बार पकड़ा है किसान साथियों, यानी कि आज इंदौर की चौहत्तर मंडी। आलू चार रुपये से लगा के साढ़े दस रुपये, लहसुन तेरह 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 हज़ार रुपये प्रति कुंटल से लगा के बीस हज़ार रुपये, एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये। ठीक है, बात कर लेते हैं प्याज की, तो प्याज दो रुपये प्रति किलो से लगा के तेईस रुपये प्रति किलो हाईएस्ट रेट है। तो ये थी किसान साथियों जानकारी सिंपल सोवर और बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म में। आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल में पहली बार इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी अन्नदाताओं का, सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान जय किसान, जय हिंद भारत, वंदे मातरम।